विल्कम भाई इस तो आपको फिर से सोगती रियल किंग ओपिशियल में इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आज का दिन का थर्ड टीटेन मैश होने वाला है एच एडवलू वर्सस सी एटी के बीच में इस मैश में हम बताएंगे भाई कौन सा अज़ा प्लेयर है जो अभी नहीं करता ठीक है लेकिन वो बालिंग बैटिंग कर सकता आज के मैश के लिए क्योंकि भाई देखिए सी एटी के टीम काफी है स्ट्रॉंग टीम है अभी फर्स्ट पर चल ला है उनका उनसे उनके मुकाबले एच डेवलू के टीम बहुत विक टीम है ठीक है तो काफी सारे किसको बैटिंग उपर मिलेगा सब कुछ बास ना बगए कंथर मिलने वाला हुए घंड मिलने वाला है तो कोई अपको बिटियाइफ व Siem, सब्सक्राइब कुछ आपको टेली गाम में मिलेगा ठीक है और देखी जो लास्ट टीटेंट हमने कवर किया वह भी एंप में में टीगाम में तो टेलीगाम का लिंक में आपको एटूब डिस्क्रिप्शन में देंगा वासर जाकर अब लग जोइन हो जाना अगर मैश के बारें बात करूं तो सी एटी के टिम आठ मैस में आठ मैश में जितके आ रहा है एईचे के डबलू एईचे डबलू के टीम छे में एक मैश जीता है ठीक है एवराज जैस के बारें आपको बताओ तो भाई जो मैट बाला पीछ होता न होई पर खेला जाएगा तो ज्यादा भी एफिर आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है और विनिंग चांसे भाई सी एटी के टीम का ज्यादा है कि क्योंकि भाई यह strong team है और बहुत बड़े बड़े प्लेयर है इनके टीम पे यासी राली वासी मबर अवास ऑसाँमेद ठीक है तो इस टीम के बारे में बदाओ तो यासी राली बहुत बड़िया प्लेयर है और प्लेयर है क्योंकि दोनों ही hitter बैच्ट प्यान है और दो ओवर कंफर्म कर तो फुर आसिम अब बस धो बर ना भी कर सकता है ठीक है इस बात को ध्यान में रखना और सामित अगर सी एटी के टिम फर्स्ट वैटिंग करेगा फिर अगर सामित बहुत इंपोर्टन होने वाला है क्योंकि एक बहुत बढ़िया प्लेयर है लेकिन बहुत ही बढ़िया प्ले से अगर तो इंपोर्ट होने वाला है क्योंकि बहुत बढ़िया प्लेयर थी ताहिर इलियास भी कुछ मैस्ट में किया है कुछ मैस्ट में वीडिलोडर में आ रहा है अगर यह उपर आएगा लाइक ओपेनिंग करने और थाट डाउं पर आएगा तो इंपर्ट होने वाला ह अगर शीएटी के टीम चेश करेगा उसी जबसे ताहिर को ओपेनिंग दे सकता है ठीक है गुलम दस्ते कर इंपॉर्टन प्लेयर क्योंकि दो वर कर रहे हर मैस्ट में महमद आसिप भी दो वर कर रहा है हाला के लास्ट मैस्ट में एक वर किया था लेकिन इंपॉर्टन प्ल एक करना पbourne करेंगा फिर उससे इन दौनों को बॉलिंग मिल सकता है है इसे इस इसे इंपरस्ट से बाइली और लेकर चलना तो यह सी इंपोर्टन प्लैर कौन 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 से है यासी डाली आसीम अब्बास बहुत इंपोर्टन प्लेयर है दोनों एज़ा कैप्टन भाई जिद्र सेक्टों सिंगल लिंग में दोनों को आवा सामेद बहुत इंपोर्टन है टाइर इलिया से अगर उपर आएगा जो ऑफिशल बैडिंग लाइनप में अगर दिखेगा तो इंपोर्टन होगा अगर सीखटी की टिम चेज़ करेंगा फिर उपर निगा विज़े दूगा एईशेड़ के टीम की तरफ से अमिडrasya जो की ओपिनिंग किया था तो इंपर्टन होगा कमरण जिया एक ठीक टैक प्लेया रहा है लास्ट चार मैश में इसने दो पारी अच्छा खेला है 2321 तो चाहो तो लेकर जा सकते हो ठीक है और एक इंपर्टन पहर यह से मौहमध भी लाले हाला कि फर्स्ट दो मैश ओपेनिंग किया था लेकिन अभी चा कि इसमय बत्ति करины कर दो था फ्रल अगर ने करता है अगर को जो करता है दो प्लंग to से लृटल चाहई उनका Means क्यों से यहां से辉सी इंपर्टन प्यार है मुहम्मत सोहिल आमीर हम्जा एक इंप प्यार और उसामा एक इंपोर्टन प्यार कि दो बार कर रहे हैं और साथ यूसुब और जो भी प्लेयर को लेना है उताने का मुहमत बिलाल और कमरंट जिया से दोनों मैंसे किसी एक को लेके चलना, ठीक है? तो चलिए मैस के बारे में पूर बता दिया है, इसका भी अगर कोई भी खेलेगा मैं बेंच पे, तो मैं आपको इस्टाट देज़ दूगा, तो चलिए अभी डेमो टीम के बारे मैं आपको बताता हूँ. तो मेरा आभी के लिए डेमो टीम होने वाला है मैंने विकेट को सेक्शन में टेलियास को रखा है और बैठन किस्व आमने जे साशलम बीबी जे आसलम बीबी ए जावीद एम उसामा और और ओलर नो सेक्शन में एम सोहिल ए हमजा वाई अली डबली अब्बस बर्लिंग का दस्तेगर और यह मासिब को रखा है यह मेरा फाइनल टीम नहीं है फाइनल टीम मिले आपको आपको लाइन अप टेलिगाम में टेलिगाम का लिंक में आपको एट्यूब डिस्क्श्शन देदूंगा वह से जाके आप लोग जान हो जाना तो चलिए फिर मिलते नेक्स व